नमस्कार दोस्तो एक्सपर्ट फार्मर यूटीब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको जो दिखा रहे हैं ये जून के महीने में आलू की फ्रूटिंग जो है वो दिखा रहे हैं दोस्तों ये जो जून का महीना है इस महीने में भी आलू आपको देखने को मिल जा रहे हैं साथ ही साथ जो आलू है वो बहुत ही अच्छे से पके हुए हैं और दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं उसमें कुछ दो वेराइटियां हमने बहुत ही अच्छी हैं जो हमने अ नमबर एक पर है पैराड लक्स दोस्तो ये खास क्यों है इसके बारे में बात करते हैं चलिए दोस्तो ये जो परजाती है दोस्तो ये बहुत ही अच्छी वराइटी है इसका पोदा दोस्तो जादा बड़ा नहीं होता छोटा होता है मध्यमाकार का होता है दोस्तो इसे आप घर में लगा सकते हैं साथी साथ छट पे लगा सकते हैं टेर्स गार्डनिंग करते हैं आप वहाँ पर किसी बड़े से बैग में इसके पोदी को लगा सकते हैं दोस्तों वहाँ पर भी बहुत ही अच्छी फ्रोटिंग देगा दोस्तों इसके साथ साथ जो इसका फल है दोस्त तो जून का जो अंतिम सब्ता होता है उसमें पकर तयार हो जाता है जैसे अभी आप देख रहे हैं जून के आज लगबग 25 आरी के जब में वीडियो सुट कर रहा हूं और अभी आप देख सकते हैं आडू पे कितनी अच्छा कलर आए हुआ है हलका येलो और रेड कलर का कॉं पर बार इसको मायंगे दोस्तो दूस्तो इसकी खेटी करके भी आप लाकों रूपे कमा सकते हैं क्योंकि दूस्तो ऐसा होता है आलू की जो अगेती वराइटी है साने पंजाब होई इस तरह की बहुत से वराइटीया है वह सब जो है समाप्त हो चुकी होती है समय तक उनके फ्रोटिंग को अर्वेस्ट का लिया जाता है तो बसते हैं ये वेराइटी दोस्तो इससे आप इसको मार्केट में सेल करके बहुत ही अच्छा प्रोफिट ले सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो एक दो फोधा अपने घर पर भी इसका लगा सकते हैं कि आपको फ्रोटिंग मिल सके दोस्तो एक दूसरी वेराइटी है वह भी बहुत ही अच्छी है दोस्तो ये जो वेराइटी है पैरी ग्रीन वेराइटी दोस्तो इसको बोलते हैं दोस्तो इस पर जाती में जो फल है दोस्तो बहुत ही अच्छी इसकी फलत है दोस्तो क्वालिटी बहुत अच्छी फ्रूट की दोस्तो इसका जो फल है वह 15 जून से जो पकना शुरू हो जाते हैं साथी साथ तयार होने में थोड़ा समय लगता रहता है हाथ फल तयार होते रहते हैं और हार्वेश्ट करते रहते हैं खाने में बहुत यादा टेस्टी हो होता है दोस्तो इसका जो गूदा होता है वो हलका खटा होता है और काफी यादा मीठा होता है मतला हलकी सी खटास लिएवे इसका फल होता है और मीठा बहुत ही जादा होता है दोस्तो इसके फल की जो गुठली होती है बहुत ही असानी से अलग हो जाती है बिना इसका जो पूठली पर चिपका हुआ नहीं होता है, बहुत ही असानी से अलग हो जाता है एकदम से, तो दोस्तों अगर आप इसके पोदे लगाना चाहते हैं, दो चार पोदे अगर आप अपने घर पे लगाना चाहते हैं, तो आप कॉंटेक्ट करें, अगर आप इसके बागवानी करक के लाकों रुपे कमाना चाहते हैं जो भी आप कॉंटक्ट कर सकते हैं दूस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद